पेनी स्टॉक में यदि आप भी निवेश करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे ऐसे ढेर सारे पेनी स्टॉक आपको मिल जाएंगे, जिसमें आप ट्रेड करके ना सिर्फ अच्छा मुनाफा बुक कर सकते हैं बल्कि अपने सपनों को भी पूरा कर सकते हैं।
आज के वीडियो में हमने पांच ऐसे पेनी स्टॉक को सम्मिलित किया है जिनमें इन दिनों सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग हो रहे हैं, यानी कि इसमें वॉल्यूम काफ़ी हाई है, सबसे ज़्यादा ये एक्टिव पेनी स्टॉक हैं।
इस वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ इंफॉर्मेशन मात्र है, कहीं से भी मैं किसी भी स्टॉक में बाई करने का सजेशन नहीं करता हूं। और दूसरा चीज़ की स्टॉक में निवेश करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से संपर्क अवश्य कर लें। शेयर मार्केट में प्रॉफिट के साथ साथ आपको लॉस का भी जोखिम रहता है, अतः आप सबसे रिक्वेस्ट है अपने स्तर से अपने फाइनेंशियल रिस्क लेने की क्षमताओं पे एक नज़र ज़रूर डालें।
शेयर बाजार में निवेश करने के लिए आज ही demat plus trading account open कराइए Zerodha में। Zerodha इंडिया का नंबर वन डिस्काउंट ब्रोकर है और यहाँ पे सिर्फ आपको Intraday में चार्ज देने पड़ते हैं, वो भी बीस रुपया। इसके अलावा आपको म्यूचुअल फंड में ट्रेडिंग की कोई चार्ज नहीं लगती है, Delivery ट्रेड आपको फ्री में मिलता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको एक मल्टीबैगर पेनी स्टॉक फ्री में मिलेगा। जाइए डिस्क्रिप्शन में और अकाउंट ओपन कराइए। अकाउंट ओपनिंग के 24 आवर के अंदर आपके नंबर पे मल्टीबैगर पेनी स्टॉक सेंड कर दिए जाएंगे।
आज के टॉप कलेक्टेड पेनी स्टॉक में मेरा पहले नंबर पे जो स्टॉक है वो है उत्तम वैल्यू स्टील। उत्तम वैल्यू स्टील के बारे में आप जानते ही हैं और प्रीवियस में भी मैंने काफ़ी सारा वीडियो इस स्टॉक के ऊपर बनाया हुआ है। करंट प्राइस 50 पैसे के करीब में ट्रेड कर रहा है, जबकि बावन वीक हाई से ये 35% ज़्यादा सस्ते दामों पे अभी अवेलेबल है। इस स्टॉक में 122% से ज़्यादा की वॉल्यूम इंक्रीज हुई है। उत्तम वैल्यू स्टील एनएसई और बीएसई दोनों पर लिस्टेड है और ये आयरन तथा स्टील से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाती है। रिटर्न के लिहाज से स्टॉक ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया हुआ है, चाहे वो फिर एक वीक में हो, एक मंथ में थोड़ा सा डाउन गया है, एक साल में हो। स्टॉक ने आप देख सकते हैं एक सौ तिरसठ परसेंट से एबव का ये रिटर्न दिया है एक साल में। डे ट्रेडिंग के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए इस टाइप के स्टॉक बहुत ही अच्छे होते हैं, जिनमें आपको अच्छे रिटर्न भी मिलते हैं और लिक्विडिटी भी अच्छी रहती है।
इस
स्टॉक में 935 लोगों में से लगभग छिहत्तर परसेंट लोगों ने बाई का सजेशन दिया है, यानी कि स्टॉक बाई करने का रिकमेंडेशन ज़्यादा लोगों का है और स्टॉक कहीं ना कहीं है भी। इस स्टॉक को बाई करने के लिए काफ़ी सारे इसमें पॉजिटिव पॉइंट है। कैंडल स्टिक पे स्टॉक बुलिश है। फाइनेंशियली स्टॉक में काफ़ी सारी चीज़ जो है वो सुधार के तरफ में चल रही है और पहले की अपेक्षा कहीं बेहतर कर रही है कंपनी। नेट प्रॉफिट भी अच्छी है पहले के अपेक्षा और साथ ही साथ इसमें कोई भी प्रमोटर होल्डिंग जो है वो गिरवी नहीं है। ओवरऑल यदि कहा जाए तो स्टॉक काफ़ी बुलिश है शॉर्ट टर्म या फिर लॉन्ग टर्म में। चलिए दूसरे स्टॉक देख लेते हैं। दूसरे नंबर पे जो स्टॉक है वो है Reliance communication. Reliance communication near term में देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है, अभी भी इसमें रिटर्न देने की कैपेसिटी है, बट ये थोड़ा अब रिस्की हो चुका है। स्टॉक फिर भी बावन वीक हाई से लगभग 36 परसेंट सस्ते दामों पे अवेलेबल है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी वॉल्यूम है, 422 परसेंट से ज़्यादा इसमें वॉल्यूम इंक्रीज हुई है। रिटर्न के लिहाज से Reliance communication previous one year में 175 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है। 660 लोगों में से लगभग छियासठ परसेंट लोगों ने बाई का रिकमेंडेशन दिया है। स्टॉक के बारे में आप भी बता सकते हैं अपने ओपिनियन। स्टॉक में बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट है, आप देख सकते हैं, और इसमें लिक्विडिटी कमी नहीं है, आप इसमें अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं, यानी कि बाई और सेल करने में कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। इस कड़ी का थर्ड स्टॉक है सुजलॉन एनर्जी। सुजलॉन एनर्जी भी काफ़ी लंबे टाइम से मैं कवर कर रहा हूँ और सुजलॉन एनर्जी भी बहुत अच्छे स्टॉक है पेनी स्टॉक के रूप में यदि आप बाई करना चाहते हैं तो। लेकिन इसमें भी आप देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक से लगभग 45 परसेंट से एवं की इसमें गिरावट आ चुकी है और वॉल्यूम भी काफ़ी गिर चुका है। रिटर्न के लिहाज से देखा जाए तो प्रीवियस एक साल में महज नौ परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन स्टॉक का जो नेम है काफ़ी बड़ा नेम है और वैल्यूएशन काफ़ी हाई है, तभी 634 लोगों में से 78 परसेंट लोगों ने इसे बाई करने का सजेशन दिया है और नियर टर्म में आपको अच्छी मूवमेंट इसमें देखने को मिल सकता है। इस स्टॉक की कुछ पॉजिटिव और कुछ निगेटिव चीज़ें हैं जिसे आपको अवश्य देखनी चाहिए। नेक्स्ट जो पेनी स्टॉक है उसके ऊपर भी मैंने प्रीवियस में वीडियो बनाया हुआ है और बाई का रिकमेंडेशन उस टाइम में भी किया था, अभी भी ये बाई के लिए लेकर आया हूँ। और ये है थ्री आई इन्फोटेक लिमिटेड। इसमें आप देख सकते हैं 221 परसेंट से ज़्यादा ये ग्रो कर चुका है बावन वीक हाई से। इसके वॉल्यूम में भी इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे तो रिटर्न के लिहाज से भी स्टॉक काफ़ी दमदार है। एक मंथ से एक ईयर चाहे पाँच ईयर में आप देखेंगे ज़बरदस्त रिटर्न दिया हुआ है। 842 लोगों में से लगभग 77 परसेंट लोगों ने बाई का सजेशन दिया है, 12 परसेंट लोगों ने सेल का, जबकि 10 परसेंट लोगों ने होल्ड का। इस स्टॉक में बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट है। इस स्टॉक को बाई करने के लिए इस स्टॉक में आपको देखा जाए तो एक महीने में 20 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है और मीडियम टू लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस। वीडियो की लास्ट स्टॉक काफ़ी दमदार है ट्राइडेंट।
किया है।
ट्राइडेंट लिमिटेड का यदि आप परफॉर्मेंस देखेंगे तो काफ़ी आकर्षक रिटर्न है। इस वीडियो की ये सबसे ज़्यादा महँगी स्टॉक अवश्य है, लेकिन रिटर्न के लिहाज से काफ़ी अच्छी स्टॉक मानी जा सकती है। स्टॉक का करंट प्राइस छः रुपया बहत्तर पैसा के करीब में है और इसमें वॉल्यूम छब्बीस परसेंट से ज़्यादा इंक्रीज हुई है। रिटर्न के लिहाज से बात किया जाए तो ट्राइडेंट में काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दिया हुआ है शॉर्ट टर्म में या कहें तो इंट्राडे में, और मोमेंटम इसमें काफ़ी हाई रह रहा है इन दिनों। बाई का सजेशन देखिए, अठहत्तर परसेंट लोगों ने एक हज़ार में से बाई का सजेशन दिया है। स्टॉक में बहुत सारे पॉजिटिव चीज़ हैं जो आप गौर से देख सकते हैं।
ये पेनी स्टॉक आपको डिविडेंड भी प्रोवाइड करता है, साथ ही लिक्विडिटी की इसमें कोई कमी नहीं है, म्यूचुअल फंड होल्डिंग इसमें बढ़ रही है, प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हो रही है, जबकि इसमें कोई भी प्रमोटर होल्डिंग गिरवी नहीं है।
तो इस स्टॉक में बाई करने के लिए काफ़ी सारी पॉजिटिव पॉइंट है, जिसके अकॉर्डिंग मैं कहूँ तो ये स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में सम्मिलित अवश्य करनी चाहिए।
तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने उन पांच पेनी स्टॉक के बारे में बताया जिसमें इन दिनों सबसे ज़्यादा ट्रेड हो रहे हैं, जो काफ़ी ज़्यादा आकर्षक हैं, वॉल्यूम काफ़ी इंक्रीज है और ये शॉर्ट टर्म या फिर डे ट्रेडिंग या फिर लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा आकर्षक हैं। तो आज के इस वीडियो में से पांच स्टॉक में से कौन सा स्टॉक आपको काफ़ी पसंद आया वो उस स्टॉक को आप कमेंट में अवश्य बताएं। इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज ऐसे पेनी स्टॉक किसी और चैनल पे आपको नहीं मिलेंगे।